हाई फ्रेंग्स वेलकम टू हितिश्रीस कीचन आज हम लोग अमेरिकन कॉन की सबजी बनाएंगे उसमें मैंने एक कॉन को ऐसे पीसिस में काटके थोड़ा सा नमक और हल्दी डालके उबाल लिया है और आदा कॉन ये एक बॉल है जो मैंने उबाल लिया है उसमें भी थोड़ सा नमक और हल्दी डाला हुआ है और आदा कॉन जो मैंने टीस लिया है दो प्याज है उसकी मैंने प्यूरे बना ली है दो बड़े साइस के टॉमेटो उसकी प्यूरी बना ली है एक मैंने सिमला मिर्च लिया है उसको लंबा काट लिया है और बुनी हुई मुकफली का दन्या लिया है अत्रक हरी मिर्च और हरा लसुन की पेज की है सबसे पहले में गैस अन करके उसमें तीन चम्मच तेल डालूंगी सबसे पहले में एक चम्मच जीरा डालूंगी थोड़ी सी राई पिंच ही डालूंगी और ये जो लसन अद्रक और मिर्ची की पेज के अपह डालूंगी त्याक्टी प्यूरी डालूंगी और उसे ढखके दो मिनिट तक होने दोंगी तक ही प्यास का कच्छापन निकल जाए अब इसमें टॉमेटर फ्यूरे डाल दोंगी और ढखके उसे होने दोंगी और ये जो पिसी हुई मक्काई है उसे में इसमें डाल दोंगी ये कच्छी ही है इसकी वज़े से ग्रेवी एकदम ध्रट हो जाएगी कच्छापन निकल गया है और इसमें ये सिमला मिर्च डाल दोंगी और थोड़ा सा पानी डाल दोंगी आदा चमच हल्दी एक चिममच धनिया और जीरे का पावडर दोंगी एक चममच लाल मिर्च और ये जो मूंगफली का पावडर है बुनी हो ये मूंगफली का वो मैं तीन चममच डाल रहे हूं और ये उबले हुए कौन है वो डाल देती हैं और ये जो पीसी से सब्जी एमारी डेडी हो गई है और ये अमेरिकन कौन की सब्जी आप प्राठे के शॉब्स प्राठी के शॉब्स प्राइब ये जो गई है का या बाजरे या जवार की रोटी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है मैं गैस बंद कर रही हूं और अब सौफ कर लेती हूं हरे दनी से उसे गार्निश कर लूगी आप देख सकते हो कि अमेरिकन कौन की सबजी बहुत ही अच्छी बनी है और उतनी ही टेस्टी है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू वेरी मैच